Hello traders, welcome back to my channel the MarketVerse. इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ अपनी Intraday analysis शेयर करूंगा जिसमें कम से कम रिस्क रिवॉर्ड रेशियो 1:2 या फिर इससे ज़्यादा का होगा।
तो चलिए आज की इस बेहतरीन वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले traders, हमेशा की तरह हम लोग उन stocks को डिस्कस कर लेते हैं जिसे मैंने आप लोगों के साथ आज के Intraday सेशन के लिए शेयर किया था कि आखिर उन stocks ने आज कैसा परफॉर्मेंस दिया है। तो आज के लिए traders मेरा सबसे पहला Intraday stock था डी मार्ट, जिसके अंदर आज हम लोग को एक बहुत ही शानदार ब्रेकडाउन देखने के लिए मिला और फिर हम लोग देख सकते हैं कि उसके नेक्स्ट कैंडल में ही ये हमारे टारगेट को बहुत ही ईजिली अचीव कर चुका था। उसके बाद यहाँ पर हम लोग को एक हल्का सा रीटेस्टिंग भी देखने के लिए मिला और फिर इसके अंदर हल्का सा फॉल होते हुए नजर आया है। तो I hope आप लोगों ने इस एनालिसिस का भरपूर फायदा उठाया होगा। आज के लिए मेरा दूसरा Intraday stock था हिंदुस्तान यूनिलीवर। इसके अंदर भी traders हम लोग देख सकते हैं कि बहुत ही शानदार हम लोग को ब्रेकआउट देखने का मौका मिला था मॉर्निंग सेशन में ही और उसके बाद ये भी हमारे टारगेट को बहुत ही सक्सेसफुली अचीव किया है। और traders दो दिन पहले ही मैंने आप लोगों को वीडियो में बताया था कि आप लोग हिंदुस्तान यूनिलीवर के अंदर 2740 के भी लेवल को मार्क करके रख सकते हैं और जिस भी दिन हिंदुस्तान यूनिलीवर में ये वाली जो लेवल है वो ब्रेकआउट होते हुए नजर आती है उस दिन आप लोग इसके अंदर एक और अच्छा खासा मोमेंटम कैच आउट कर सकते हैं। अगर आप लोगों में से किसी ने भी 2740 के ब्रेकआउट आने के बाद इसके अंदर कोई भी ट्रेड इनिशिएट किया था तो आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। आज के लिए मेरा अगला Intraday stock था एसबीआई कार्ड। इसके अंदर भी traders हम लोग को एक बहुत ही शानदार ब्रेकडाउन होते हुए नजर आया है और एग्जैक्टली जो हमारा टारगेट था इसके अंदर वहीं तक का लो भी इसके अंदर बनते हुए नजर आया है। तो I hope SBI card के अंदर भी आप सभी लोगों ने एक बेहतरीन प्रॉफिट जरूर जनरेट किया होगा। मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। आज के लिए मेरा अगला Intraday stock था पेटीएम, जिसके अंदर आज हम लोग को कोई भी एंट्री लेने का मौका नहीं मिल पाया क्योंकि आज ये अपने इस सपोर्ट जोन को ब्रेक नहीं कर पाया और ना ही हम लोग को बर्जर पेंट के अंदर आज कोई भी एंट्री लेने का मौका मिला क्योंकि आज हम लोग देख सकते हैं कि एक बार फिर से ये अपने इसी ट्रेंड लाइन को बहुत ही अच्छी तरह से रिस्पेक्ट देते हुए नजर आया है। इन सारे stocks के साथ साथ traders मैंने आप लोगों के साथ इन्फोसिस और एचसीएल टेक का भी चार्ट एनालिसिस शेयर किया था, जिसमें से एचसीएल टेक के अंदर traders हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही शानदार ब्रेकआउट हम लोग को देखने के लिए मिला था और मैंने कल के ही वीडियो में आप लोगों को बताया था कि 1200 का जो लेवल है वो इसके लिए साइकोलॉजिकली एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम करने वाला है। तो यहाँ पर मैंने आप लोगों को प्रॉफिट बुकिंग के बारे में भी सजेशन दिया था। अगर आप लोगों में से किसी ने भी 1200 पर आज प्रॉफिट बुक किया था तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और उसके बाद traders जैसा मैंने आप लोगों को बताया था सिमिलर काइंड ऑफ एक्शन होते हुए नजर आया है। यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि 1200 के आसपास में ही ये पूरे दिन हल्का सा कंसोलिडेट करते हुए नजर आया था। फिर यहाँ से हम लोग को हल्का सा ब्रेकडाउन होते हुए नजर आया, थोड़ा सा फॉल भी इसके अंदर देखने के लिए मिला, लेकिन लास्ट सेशन में मार्केट के अंदर बाइंग आने से हम लोग को यहाँ पर एक अच्छा क्लोजिंग एचसीएल टेक के अंदर भी देखने के लिए मिला है। वहीं पर इन्फोसिस के अंदर आज हम लोग को बहुत ही बड़ा गैप अप ओपनिंग देखने के लिए मिला था और मैंने आप लोगों को कल ही बताया था कि अगर इन्फोसिस या एचसीएल टेक में कहीं पर भी गैप अप ओपनिंग देखने के लिए मिलता है तो आप लोग उस ट्रेड को कंप्लीटली इग्नोर कर दीजिएगा। तो आई होप आप लोगों में से किसी ने भी इन्फोसिस के अंदर कोई ट्रेड आज इनिशिएट नहीं किया होगा। हालांकि जिन लोगों ने यहाँ पर रिवर्सल आने के बाद एक ट्रेड लिया होगा उन लोगों ने या तो इस ट्रेड को कॉस्ट टू कॉस्ट या फिर हल्का सा प्रॉफिट में एग्जिट किया होगा। तो ट्रेडर्स मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आज कौन-कौन से intraday stocks में आप लोगों ने ट्रेड लिया था। और अगर आप लोगों को कोई भी दिक्कत आ रही है ट्रेड लेने में या फिर किसी अदर stock के बारे में भी कुछ पूछना है तो आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो आई होप ट्रेडर्स आप लोगों को मेरी एनालिसिस के साथ साथ जो एक्यूरेसी है वो भी पसंद आ रही होगी। इसीलिए अगर अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज इसे लाइक कर दीजिएगा। साथ ही में अभी भी आप लोगों में से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो डेली मेरी वीडियोस को देखते हैं लेकिन उन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो उन लोगों से मेरा रिक्वेस्ट है कि आप लोग भी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे कि मुझे थोड़ा सा और मोटिवेशन मिल सके कि मैं आप लोगों के लिए और भी बेहतरीन intraday stocks खोज करके लाया करूं। और ट्रेडर्स आज का रिजल्ट देखते हुए मैं आप लोगों को एक और बात कहना चाहूंगा कि आप लोग देख सकते हैं कि एसबीआई कार्ड, हिंदुस्तान यूनिलीवर और डीमार्ट, इन तीनों का एनालिसिस मैंने आप लोगों के साथ परसों ही शेयर किया था। कल इन तीनों के अंदर हम लोगों को कोई भी एंट्री लेने का मौका नहीं मिला था। कल इन तीनों ने अपने अपने सपोर्ट और रेजिस्टेंस को बहुत ही अच्छी तरह से रिस्पेक्ट दिया था। लेकिन आज हम लोग देख सकते हैं कि इन सारे stocks के अंदर हम लोग को ब्रेकआउट या बहुत ही सुंदर सा ब्रेकडाउन भी होते हुए नजर आया और तीनों में हमारा जो टारगेट था वो सक्सेसफुली अचीव होता हुआ भी नजर आया है। तो यहाँ पर मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा कि कभी भी हम लोग जो एनालिसिस करते हैं ट्रेडिंग के अंदर वो हमारा वेस्ट नहीं जाता है। हो सकता है कि किसी दिन हम लोगों को ट्रेड करने का मौका नहीं भी मिलता है, जैसे कि कल हम लोग को सिर्फ एक ही intraday stock में ट्रेड करने का मौका मिला था और जिसमें हमारा टारगेट भी अचीव हुआ था। लेकिन आज हम लोग देख सकते हैं कि इन्हीं सारे stocks के अंदर हम लोग को ट्रेड करने का मौका मिला और सभी के अंदर हमारा जो टारगेट है वो सक्सेसफुली अचीव भी हुआ है। तो आई होप आप लोग इस बात को जरूर ध्यान में रखिएगा। तो चलिए ट्रेडर्स अब हम लोग डिस्कस कर लेते हैं उन stocks को जिसे आप लोग कल के लिए अपने वॉच लिस्ट में ऐड करके रख सकते हैं और कल जिन stocks के अंदर पोटेंशियली हम लोग को कोई भी ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन देखने के लिए मिल सकता है। लेकिन उससे पहले अगर आप लोग चाहें तो द MarketVerse की TELEGRAM CHANNEL को भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर भी मैं आप लोगों के साथ कभी-कभी लाइव मार्केट में stockmarket से जुड़े हुए अपडेट्स, साथ ही में कुछ intraday चार्ट एनालिसिस भी शेयर करता हूं। तो इसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया है, वहां से आप लोग इसे बहुत ही इजीली ज्वाइन कर सकते हैं। तो कल के लिए ट्रेडर्स मेरा सबसे पहला intraday stock रहेगा यूपीएल। यूपीएल के अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि वन आवर के टाइम फ्रेम में यहाँ पर हम लोग को एक बहुत ही सुंदर सा ट्रायंगल पैटर्न बनते हुए नजर आ रहा है। साथ ही में यहाँ पर हम लोग को एक बहुत ही सुंदर सा इनवर्स कप और हैंडल पैटर्न भी बनते हुए दिख रहा है। और जहां आज मार्केट के अंदर हल्का सा बाइंग स्ट्रेंथ देखने के लिए मिला था, वहीं पर यूपीएल के अंदर हम लोग को कंटिन्यूअस सेलिंग होते हुए नजर आया है। तो ऐसे में कल अगर ये अपने इस सपोर्ट जोन को ब्रेक कर देता है तो डेफिनेटली इसके अंदर एक अच्छा खासा फॉल हम लोग को देखने के लिए मिल सकता है। तो इसीलिए ट्रेडर्स आप लोग यूपीएल को जरूर कल के लिए अपने रडार पर रखिएगा। इसका जो लेवल्स है वो मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पर मेंशन कर दिया है, आप लोग जरूर इसे नोट डाउन कर लीजिएगा या फिर स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। लेकिन ट्रेडर्स बेटर यही रहेगा कि आप लोग भी मेरी तरह सपोर्ट और रेजिस्टेंस को ड्रॉ कर लीजिए ताकि लाइव मार्केट में आप लोग और भी ज्यादा क्लैरिटी के साथ अपने ट्रेड्स को एग्जीक्यूट कर पाए।
कल के लिए मेरा दूसरा intraday stock रहेगा ल्यूपिन। ल्यूपिन के अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को बुलिश पेनेंट पैटर्न बनते हुए नजर आ रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये अपने इस रेजिस्टेंस जोन को ब्रेक कर देता है, जहां पर हम लोग देख सकते हैं कि ये बार बार रेजिस्टेंस फेस करते हुए नजर आ रहा है, तो उस केस में हम लोग को ल्यूपिन के अंदर एक अच्छा खासा मोमेंटम कैच करने का मौका मिल सकता है। तो इसीलिए ट्रेडर्स आप लोग ल्यूपिन को जरूर अपने रडार पर रखिएगा। इसका जो लेवल्स है वो मैंने आप लोग के लिए यहाँ पर मेंशन कर दिया है। लेकिन ट्रेडर्स आप लोगों को एक बात जरूर ध्यान में रखना चाहिए कि अगर ल्यूपिन अपने इस सपोर्ट वाले ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर देता है, जहां पर ये ऑलरेडी बहुत बार सपोर्ट ले चुका है और इसी लाइन से हम लोग को हमेशा इसके अंदर एक अच्छा खासा मोमेंटम देखने के लिए मिलता है, तो उस केस में हम लोग को सेलिंग साइड में भी इसके अंदर एक अच्छा खासा प्रेशर क्रिएट होता हुआ नजर आ सकता है। तो 894 के नीचे हम लोग डेफिनेटली इसको सेल कर सकते हैं, लेकिन जो टारगेट है वो अभी मैं यहाँ पर नहीं लिख रहा हूँ क्योंकि ये बुलिश पेनेंट पैटर्न है, तो मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी है कि हम लोग को बाई साइड में ही ट्रेड देखने के लिए मिलेगा। और अगर कल ये अपने इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके सेलिंग साइड का सिग्नल भी देता है तो उस केस में हम लोग को प्रॉपर कैंडल क्लोजिंग का वेट करना होगा और जब मार्केट के अंदर भी हल्का सा बियरिशनेस नजर आएगा तभी आप लोग सेल साइड में ट्रेड को इनिशिएट कीजिएगा। और कल के लिए ट्रेडर्स मेरा अगला intraday stock रहेगा आईजीएल। आईजीएल के अंदर भी ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न हम लोग को बनते हुए नजर आ रहा है। साथ ही में ये जो जोन है वो इसके लिए बहुत ही ज्यादा क्रूशियल रेजिस्टेंस का भी काम कर रहा है। यहाँ पर हम लोग को एक छोटा सा कप और हैंडल पैटर्न भी बनते हुए दिख रहा है। तो ऐसे में कल अगर यहाँ पर हम लोग को ब्रेकआउट देखने का मौका मिलता है तो ट्रिपल कंफर्मेशन के साथ हम लोग इसके अंदर अपने ट्रेड को इनिशिएट कर सकते हैं और एक अच्छा खासा intraday मूव हम लोग आईजीएल के अंदर कैप्चर कर सकते हैं। अब आईजीएल के अंदर ट्रेडर्स हमारा जो फर्स्ट टारगेट रहेगा वो 488 का रहेगा, क्योंकि आप लोग देख सकते हैं कि ये जो लाइन है यहाँ पर ये आकर के बार बार रेजिस्टेंस फेस कर रहा है, ऑलरेडी दो बार पहले रेजिस्टेंस फेस कर चुका है। तो जैसे ही 488 का लेवल हिट होता है वहां पर आप लोगों को कम से कम अपना 50% क्वांटिटी बुक कर लेना चाहिए और उसके बाद आप लोग फाइनल टारगेट के लिए भी डेफिनेटली वेट कर सकते हैं। अगर आप लोगों को ज्यादा डर लगेगा उस समय या बार बार आकर के ये 48 पर ही रेजिस्टेंस फेस करेगा तो उस टाइम पर आप लोग फुल क्वांटिटी भी बुक कर सकते हैं। लेकिन ट्रेडर्स आप लोगों को बस एक बात ध्यान में रखनी होगी कि यहाँ पर मैंने एसएल जो है वो 483 पर रखा हुआ है। अगर यहाँ पर ब्रेकआउट देने के बाद आधा घंटा ये सस्टेन कर जाता है तो उसके बाद आप लोग डेफिनेटली एसएल को लाइव मार्केट में कैंडलस्टिक पैटर्न को देखते हुए ट्रेल कर सकते हैं। और अगर आप लोगों को वो नहीं भी आता है तब भी आप लोग एसएल को कम करके 484 पर जरूर कर दीजिएगा, जिससे कि अगर यहाँ पर फॉल्स ब्रेकआउट भी हम लोग को देखने के लिए मिले तो उस केस में हम लोग को ज्यादा नुकसान इसके अंदर नहीं होगा। तो I hope आप लोग मेरी इस बात को जरूर अपने ध्यान में रखेंगे। और कल के लिए मेरा अगला intraday stock रहेगा पिरामल इंटरप्राइजेज यानी कि पीईएल। इसके अंदर भी ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को कप और हैंडल पैटर्न बनते हुए नजर आ रहा है। इसके साथ साथ ट्रेडर्स अगर हम लोग यहाँ पर ध्यान से देखेंगे तो एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को फ्लैग पैटर्न भी बनते हुए नजर आएगा। stock जो है वो ऑलरेडी पिछले कुछ दिनों से एक अपवर्ड डायरेक्शन में मोमेंटम दे रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये अपने इस रेजिस्टेंस जोन को ब्रेक कर देता है एक अच्छे वॉल्यूम के साथ में तो डेफिनेटली एक अच्छा खासा intraday मूव हम लोग पीईएल के अंदर भी कैप्चर कर सकते हैं। तो इसका भी लेवल्स मैंने आप लोग के लिए यहाँ पर मेंशन कर दिया है, आप लोग जरूर इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। और कल के लिए मेरा आखिरी intraday stock रहेगा कोटक बैंक।
इसके अंदर traders हम लोग देख सकते हैं कि ये फिर से अपने एक क्रूशियल रेजिस्टेंस के आसपास में आकर के ट्रेड कर रहा है। पहले हम लोगों ने देखा था कि ये जो जोन है वो इसके लिए बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम कर रहा था, फिर इसका ब्रेकआउट हम लोग को देखने के लिए मिला, फिर ये अपने इसी जोन पर जाकर के अच्छी तरह से सपोर्ट भी लिया है और अब यहाँ पर हम लोग को हल्का सा कंसोलिडेशन भी होते हुए नजर आ चुका है। तो अगर कल ये अपने इस रेजिस्टेंस जोन को ब्रेक कर देता है तो एक अच्छा खासा Intraday मूव हम लोग कोटक बैंक के अंदर भी कैप्चर कर सकते हैं। तो इसीलिए traders आप लोग कोटक बैंक को भी जरूर अपने रडार पर रखिएगा। तो कल के लिए traders आप लोग इन पांचों Intraday stock को अपने रडार पर रख सकते हैं और इन पांचों के अलावा भी कुछ ऐसे Intraday stocks हैं जो ऑलरेडी मेरे रडार पर हैं, जैसे कि H D F C A M C के अंदर हम लोग को फ्लैग पैटर्न बनते हुए नजर आ रहा है, अपोलो हॉस्पिटल के अंदर भी एक सुंदर सा पैटर्न है। इसी प्रकार से H D F C, Axis bank, M and M finance, Tata Motors, Hindalco, इन सभी के अंदर कोई ना कोई पैटर्न बनते हुए डेफिनेटली नजर आ रहा है। लेकिन इन सारे stocks के एनालिसिस मैं आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर रहा हूं क्योंकि उससे वीडियो जो है वो बहुत ही ज़्यादा लंबी हो जाएगी और वैसे भी डेली Intraday प्रॉफिट बनाने के लिए हम लोग को सिर्फ एक या दो अच्छे ट्रेड्स ही चाहिए होते हैं, जो कि इन पांचों में से डेफिनेटली किसी ना किसी में आप लोगों को मिल जाएगा अगर आप लोग पेशेंस के साथ ट्रेडिंग करते हैं तो। लेकिन चलिए इन पांचों के अलावा भी एक और Intraday stock के एनालिसिस मैं आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूं, क्योंकि उस stock के अंदर मैं पर्सनली कल एक Intraday ट्रेड जरूर लूंगा और उस stock का नाम है हिंदुस्तान यूनिलीवर। यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को कप और हैंडल पैटर्न बनते हुए नजर आ रहा है। साथ ही में अगर बात करें इसके नेक लाइन का, तो हम लोग देख सकते हैं कि ये पिछले दो साल से अपने इस रेजिस्टेंस जोन को ब्रेक करने का ट्राई कर रहा था और आज फाइनली यहाँ पर हम लोग को एक बहुत ही अच्छे स्ट्रेंथ के साथ में ब्रेकआउट देखने के लिए मिला है। अगर हम लोग बात करें वॉल्यूम का तो वो भी आज बहुत ही अच्छा था, कैंडल का स्ट्रेंथ भी अच्छा देखने के लिए मिल रहा है। तो कल इसके अंदर डेफिनेटली एक अच्छा खासा मोमेंटम देखने के लिए मिल सकता है। अब बात करते हैं इसके अंदर ट्रेड कैसे लेना है, तो कल अगर ये थोड़ा सा फ्लैट या फिर हल्का सा नीचे ओपन होता है और थोड़ा सा कंसोलिडेशन करने के बाद आज के हाई को यानी कि 2760 के लेवल को ब्रेक कर देता है तो एक अच्छा खासा Intraday ट्रेड इसके अंदर देखने के लिए मिल सकता है। लेकिन कल ऐसा भी हो सकता है कि ये थोड़ा सा गैप अप ओपन हो या फिर हल्का सा फ्लैट ओपनिंग इसके अंदर देखने के लिए मिले। उसके बाद हो सकता है कि ये 2740 के लेवल को रीटेस्टिंग करने के लिए जाए, जिसका आज ब्रेकआउट हम लोग को देखने के लिए मिला है। फिर यहाँ पर अगर कोई बाय सिग्नल हम लोग को देखने के लिए मिलता है तो डेफिनेटली हो सकता है कि 2740 पर मैं अपने ट्रेड को इनिशिएट करूंगा। तो जो भी मेरा ट्रेड प्लान था हिंदुस्तान यूनिलीवर के अंदर वो मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दिया है, जिसका यूज आप लोग कल लाइव मार्केट में कर सकते हैं। और traders हम में से हर कोई लाइव मार्केट के अंदर प्रॉफिट ही अर्न करना चाहता है, तो अगर आप लोग चाहे तो मैं इन सारे stocks जिसके एनालिसिस अभी शेयर नहीं कर रहा हूँ वीडियो के अंदर, इन सब की भी एनालिसिस मैं आप लोगों के लिए TELEGRAM CHANNEL पर प्रोवाइड कर दूंगा, तो उसके लिए आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। नहीं तो फिर आप लोग सिर्फ इन पांचों Intraday stocks को भी अपने रडार पर रख सकते हैं हिंदुस्तान यूनिलीवर के साथ में। इन सब में से भी किसी ना किसी में आप लोगों को डेफिनेटली ट्रेड में देखने के लिए मिल जाएगा और एक अच्छा खासा Intraday मूव भी आप लोग कैप्चर कर सकते हैं। बस आप लोगों को देखना होगा कि ब्रेकआउट जो है वो कैसा ब्रेकआउट है, अच्छे वॉल्यूम के साथ में आया है या फिर नहीं आया है, कैंडल का क्लोजिंग कहाँ पर हुआ है, और अगर कैंडल का क्लोजिंग आपके ट्रेड के अकॉर्डिंग नहीं हुआ है तो आप लोग उस ट्रेड से एग्जिट भी कर सकते हैं। ऑलरेडी मैं अपने हर एक intraday analysis में आप लोगों के लिए risk reward ratio one is to two का ही रखता हूं कि अगर किसी stock में आप लोग को स्टॉप लॉस भी हिट हो जाता है तो भी आप लोग उसको बहुत ही ईजिली किसी दूसरे ट्रेड से रिकवर कर सकते हैं। इनफैक्ट दो स्टॉप लॉस को एक प्रॉफिट डेफिनेटली रिकवर कर देगा, तो उसके लिए आप लोगों को ज़्यादा सोचने की भी जरूरत नहीं है। तो आई होप traders आप लोगों को मेरी जो एनालिसिस है वो पसंद आ रही होगी, इसीलिए आप लोग वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। और साथ ही में traders अभी मेरे दिमाग में एक और आइडिया चल रहा है। आप में से बहुत सारे लोग डिफरेंट डिफरेंट stocks के ऊपर में डाउट्स पूछते हैं, जिसका रिप्लाई मुझको लगभग दो तीन लाइन में देना होता है, लेकिन कभी-कभी कुछ ऐसे भी stocks का डाउट रहता है आप लोगों का, जिन stocks की चार्ट एनालिसिस मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूं, जिसे मैं कमेंट सेक्शन में नहीं कर सकता हूं। तो हो सकता है कि आज से आप लोग जो भी stock के बारे में डाउट को पूछिएगा, अगर उसका चार्ट एनालिसिस मुझे आप लोगों के साथ शेयर करना होगा तो उसके ऊपर मैं एक मिनट की शॉर्ट वीडियो आप लोगों के लिए क्रिएट कर दूंगा और उसका लिंक मैं अपने TELEGRAM CHANNEL पर प्रोवाइड कर दूंगा, जिससे कि आप लोग उस वीडियो को देख सके। अब चूंकि वो शॉर्ट वीडियो रहेगा तो उसके ऊपर कितना भी व्यूज आए उससे कोई मतलब नहीं है। उससे मेरा मेन एम यही रहेगा कि जिसने भी उस डाउट को पूछा है नीचे कमेंट सेक्शन में, उसको बहुत ही अच्छे से उस डाउट का क्लैरिफिकेशन मिल जाए। तो अगर आप लोगों को भी ये आइडिया अच्छा लगता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। साथ ही में traders अगर आप लोगों को लाइव मार्केट में भी कोई दिक्कत आती है या फिर किसी stock के बारे में आप लोग पूछना चाहते हैं, किसी ट्रेड के बारे में एडवाइस लेना चाहते हैं, तो आप लोग मेरे TELEGRAM CHANNEL पर या फिर मेरे INSTAGRAM CHANNEL पर मुझको मैसेज कर सकते हैं। सारी चीज़ों का जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को मिल जाएगा। अगर मैं राइट टाइम पर आपके मैसेज को सीन कर लेता हूँ तो डेफिनेटली रिप्लाई आप लोगों को मिल जाएगा, नहीं तो फिर आप लोग चैनल की मेंबरशिप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। जितने भी लोग चैनल की मेंबरशिप को ज्वाइन करते हैं उन लोगों के लिए ऑलरेडी मैंने एक व्हाट्सएप डिस्कशन ग्रुप बना दिया है, जहां पर आप लोग एक दूसरे के साथ अपने ट्रेड्स को और अपने डाउट्स को डिस्कस कर सकते हैं। साथ ही में आप लोगों को व्हाट्सएप न्यूज ग्रुप में भी जुड़ने का मौका मिलेगा और मुझसे भी मंथली दो बार आप लोग लाइव डिस्कशन कर सकते हैं। तो अगर आप लोगों को मेरी एनालिसिस अच्छी लगती है और चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो एटी नाइन रुपीज़ पर मंथ के ऑफर प्राइस पर चैनल की मेंबरशिप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। लेकिन traders यहाँ पर मैं आप लोगों से बस एक बात कहना चाहूँगा कि इससे आप लोगों को कभी भी लाइव मार्केट में कोई एक्स्ट्रा कॉल देखने के लिए नहीं मिलेगा। तो आप लोग जेन्युइनली चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं और इसके बेनिफिट्स को उठाना चाहते हैं तभी चैनल की मेंबरशिप को ज्वाइन कीजिएगा। और इसी के साथ traders हम लोग आज की अपनी इस वीडियो को खत्म करते हैं। आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। धन्यवाद।